मंगल पांडे के ग्यारे सो सहयोगी थे, सबने नौकरी छोड़ दी, पांच पांच छेचे का समू बना लिया, एक एक गाउं, दो दो गाउं, तीन तीन गाउं घूमना शुरू किया, उत्तर दक्षिन पूरा पश्चिम चारों दिशाओं में फैल गए, गाउं गाउं अंग या चार अंग्रेज और इस्ट इंडिया कंपनी कर रहे थे, तब उनके खिलाफ भारत में विद्रो हुआ था, और तब भारत के लोगों ने बगावत की थी, पहला विद्रो तो हुआ 1857 में, आप सबी जानते हैं, नाना साब पेश्वा ने बिठूर जैसे छोटे से मेजर हीूसन को धेर हो गया, उसके बाद कुछ अंग्रेजों ने पकड़ लिया और आट दिन बाद मंगल पांडे को फांसी पे चड़ा दिया, तो मंगल पांडे के जो सही होगी थे, उन्होंने नौकरी छोड़ दी, संकल पुठा लिया, हाथ में गंगा जली उठाई और कसम खाई कि जिन अंग्रेजों ने मंगल पांडे को अत्याचार करके मारा है, हम इन अब अंग्रेजों को मारेंगे, तो पहली बार भारत के लोगों में जो शाया, पहली बार भारत के लोगों में बलवती हुई भावना, प्रतिकार करने की प्रतिशोग थे, और आपको मा गाओं दो दो गाओं तीन तीन गाओं घूमना शुरू किया उत्तर दक्षिंड पूरा पश्चिम चारो दिशाओं में फैल गए गाओं गाओं अंग्रेजों की अत्याचार की कहानियां सुनाना शुरू किया तो लोगों का खून उबलने लगा और संगठन बनने लगा और संगठन एक दिन इतना ताकतवर हुआ कि नानसाब पेश्वा जैसे एक व्यक्ति का शुरू किया हुआ संगठन बहुत जल्दी साथ लाग बत्तिस हजार क्रांतिवीरों का संगठन बन गया और थोड़े ही दिन के बाद चार करोड़ से जादा लोग उसमें शामिल हो गए फिर ये तैह हुआ कि एक साथ अंग्रेजों को पूरे देश से मार के भगा देना है एक साथ तो उसकी तारीख तैह हुई 31 मई 1857 पूरे देश में अंग्रेजों के साथ विद्रो होगा बगावत होगी और हर जगे जो अंग्रेज मिलेगा उसको मार डाला जाएगा ये से गलती क्या हो गई गलती ये हो गई कि 31 माई 1857 की तारीख तेह हुई एक साथ पूरे देश में बगावत करने की लेकिन यहां मेरट में कुछ क्रांतिकारियों ने 20 दिन पहले ही उस बगावत को शुरू कर दिया 10 माई 1857 गड़वड ये हो गई माने अति उत्साह जो है ना बहुत खतरनाक होता है